अमश्कार दोस्तों फिर से स्वागत आपके नई वीडियो के साथ दोस्तों इस वीडियो में अन्बॉक्सिंग करने वाले हो रेड्मी नाइन एक्टेव की और साथ में करेंगे इसका रिव्यू तो चलिए गाइस वीडियो को फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं तो फटफट से box को open कर लेते हैं चाहा पर आपको headset देखने को मिलता है और यह एक box है box में आपको sim ejector tool और यहाँ पर कुछ user manual guide मिलते हैं और charging cable है और एक adapter है तो यहाँ पर जो देख रहे हो इतना ही समान मिलता है cover और headphone देखने को नहीं मिलता है चार्जिंग के लिए micro USB port दिया गया है और 10W का adapter है तो चली फटा-फट से mobile को open कर लेते हैं तो देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका mobile का look कुछ strap का है, back से design कुछ strap का मिलता है, front से इसका design कुछ strap का है तो यहाँ पे एक polythine चड़ी वी है तो इसको आप निकाल लेंगे पहले के according आपको screen protector देखने को नहीं मिलता है, इसको आपको अलग से लगाना पड़ता है तो फोन को हम on कर लेंगे तो bottom design कुछी strap का है, यहाँ पे speaker है, यहाँ पे micro USB port है charging के लिए और यहाँ पे microphone है left side में आपको SIM tray देखने को मिलती है, यहाँ पे आपको triple card slot दिया गया है, दो आपकी SIM के लिए और एक आपकी memory card के लिए और top design में आपको 3.5 mm का audio jack दिया गया है, यहाँ पे infrared का sensor नहीं है, यानि कि MI remote आपका काम नहीं करेगा और right side में volume up button, volume down button और power button है, और यहाँ पे आपको headset speaker, selfie camera और proximity sensor देखने को मिलता है back card design आपको कुछी strap का मिलता है, यहाँ पे water appliance coating दी गई है, इस पे आपका अंगूठे का निशान भी नहीं पड़ता है यहाँ पे आपको dual camera देखने को मिल जाता है LED flashlight के साथ, और देखने पे लगता है 4 camera है तो mobile का hand grip कुछी strap का बनता है, mobile की motor 9 mm है, और weight 1944 gram है तो lightweight और slim तो नहीं बोल सकते हैं इसको, फिर भी hand grip इसका अच्छा बन रहा है तो इस mobile में दो color और देखने को मिलते हैं, black और purple और दो variant में आता है, 464 और 628 तो चलिए mobile का setup complete कर लेते हैं तो यहाँ पे mobile का setup complete हो चुका है और mobile का first look कुछ step का दिखता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं यह आपके apps हैं, और यहाँ पे कुछ pre-installed app है जिसको आप uninstall कर सकते हैं, easily देख सकते हैं यह control center है और यहाँ पे screen recording वगरा सारी चीज़ देखने को मिलते हैं यहाँ पे आपको minus one screen भी देखने को मिलते है minus one screen को आप remove कर सकते हैं जैसे को देख सकते हैं, यह remove हो गया है आपको new control center का भी option देखने को मिलता है इस mobile में MIUI 12 देखने को मिलता है जो की run करता है Android 10 पे storage की बात कर लेते हैं, तो 11 से 12 GB आपका full होके आता है और बाकी 48 के आसपास आपको available storage मिल जाता है और यह mobile आपका 5G नहीं है और NFC support नहीं करता है तो बात कर लेते हैं battery की, तो यहाँ पे आपको 5000 mh की battery देखने को मिल जाती है 10 watt की adapter के साथ तो चलिए fingerprint की testing कर लेते हैं तो fingerprint इसका काफी fast work कर रहे है तो चलिए फड़ा-फड़ से face lock की testing कर लेते हैं पेस lock भी इसका ठीक ठाक वर्क कर रहे है तो बात कर लेते हैं display की, तो यहाँ पे आपको IPS LCD display देखने को मिल जाता है जिसका screen size है 6.53 inch और resolution है 720-1600 pixel यानि की HD plus display देखने को मिल जाता है 279 PPI density के साथ आप देख सकते हैं कि display का color correction काफी अच्छा है color इसका काफी vibrant है तो अब बात कर लेते हैं sound की तो यहाँ पे आपको 3.5 mm का audio jack दिया गया है जिससे आप sound का output निकाल सकते हैं नीचे में आपको single speaker देखने को मिलता है तो चलिए sound की testing कर लेते हैं तो price range के हिसाब से sound की quality अच्छी है तो यहाँ पे आपको media tech का helio G35 processor देखने को मिलता है जो कि एक octa core processor है और entry level का gaming processor भी बोल सकते हो इसको तो इसकी 4 core की maximum clock speed 2.3 GHz की है बाकी की 4 core की 1.8 और GPU के नाम पे power VR GE83 देखने को मिल जाता है तो free fire bgmi जैसी game आप light mode में खेल सकते हैं लेकिन अगर पहले से mobile overloaded है तो यहाँ पे mobile आपका hang होने वाल है और sensors के नाम पे आपको fingerprint, accelerometer और proximity देखने को मिल जाता है पात कर लेते हैं camera की तो यहाँ पे आपको dual camera देखने को मिलता है white camera आपको 13 megapixel का देखने को मिलता है 2.2 aperture के साथ और जो second depth camera है वो 2 megapixel का देखने को मिलता है 2.4 aperture के साथ और साथ में single LED flash दिया गया है और video में आप full HD video shoot कर सकते हैं 30 fps के साथ front में selfie camera 5 megapixel का दिया गया है 2.2 aperture के साथ और same आपको video resolution देखने को मिल जाता है और साथ में कुछ filters देखने को मिल जाते हैं portrait mode में यहाँ अलग-अलग filter आप use कर सकते हैं और यहाँ पे कुछ features देखने को मिल जाते हैं तो camera feature के अलग से video बना रहे हैं चैनल पर विजिट करके देख लिजेगा और इस mobile में आप OTG से भी file data transfer कर सकते हैं रही बात reverse charging की तो इसकी वीडियो अलग से बना रहे हैं चैनल पर विजिट करके देख लिजेगा तो चलिए कुछ clicks दिखा देती हूं तो यह indoor की वीडियो है back camera की और यह back camera की photo है और यह back camera की portrait mode की photo है जिसमें background में blur देख सकते हैं और यह front camera की video है और यह front selfie camera की photo है जिसमें इसकी clarity आप देख सकते हैं और यह front camera का portrait mode है यह daylight की video है यह outdoor की picture है और यह outdoor का booking mode तो camera review की बात कर लिए तो indoor हो चाहे outdoor हो portrait mode में camera focus करने में काफी struggle कर रहा है तो front camera 5 megapixel होने के बावजूद भी photo काफी अच्छे capture कर रहा है लेकिन color correction issue है यहाँ पे काफी ज़्यादा गोरी picture आ रही है अगर आपको गोरी picture चाहिए तो यहाँ पे आप no doubt इसके लिए जा सकते हैं और back camera focus struggle कर रहा है और back camera indoor में सही है outdoor में कुछ खास नहीं है तो दोस्तों अगर आपको phone durable चाहिए जादा दिन तक चलाना तो आप इस phone के लिए चाह सकते हैं लेकिन अगर आपको game खेलना है तो आप इस phone को purchase मत कीज़ेगा तो वीडियो कैसे लगी like, share and subscribe ज़रूर कीज़ेगा अचली मिलते हैं आपको इक नेक्स वीडियो में दब तक के लिए नमशकार